बढ़वाने जिले में कोरोना काल के बाद कई लोगों की आर्थिक इस्तिती खराब हो चुकी है लागडाउन के बाद सबसे ज़्याता किसानों की खेती बाड़ी परभावित हुई है इस साल फूलों कारोबर करने वाले माली समाच को भी आर्थिक संकट का सामना करना पड़ा है कोरोना काल में हुए लोगडाउन में फूलों की बाहर अपने पूरे शबाब पर थी तब इनके लिए बाजार खुला नहीं था उस दोरान शहर के समीप माली महले में मालीयों को फूल फेकना पड़े थे जिसके चलते लोगडाउन खुला और दूसरे रोपे लगाए गये इनने खेतों में लगाए गये लेकिन इस पर वाइरस का असर आ जाने से फसल पूरी तरह से परबाद हो गई है इन दिनों हालात यह हैं कि तेवहरी सिजन में इनके पास फूल नहीं है कई माली तो बाहर से महंगे फूलों को खरीद कर बेच रहे हैं जिससे उन्हें मुनाफ़ा कम हो रहा है जिससे उनकी आये बहुत ज़्यदा परभावित हो रही है माली समाच के बुजो की हिरारी लाल माली ने बताया कि यह पूरा साल सबके लिए घटा देने वाला ही रहा उन्होंने बताया कि वर्तमान में इसी हाला थे कि मजदूरों की मजदूरी भी नहीं निकल पा रही है ऐसे में आर्थिक संक्ट जहलना पड़ ला है माली महला में 17 स्यादा परिवार फूलों की खेती कर अपना घर चलाते हैं इस साल इने भारी नुक्षान उठाना पड़ा है ब्रदवाने सचल कमाओद की रिपोर्ट कितने परिवार के लोग के ले keyword सब buckets बेखे के आप उनको देना तो कां जेना अभी मजबूरी में हमें खरिद खरिद के लाना पड़ता कि इंदोर गये कोई रतलाम गया कोई कहां गया मतलब बाहर से खरिद के लाके आप लोग देख रहे कि सब दुकाने जो लाए सब बाहर से खरिद के फूल के लाए महंगा फूल इस बार 120-500 रुपे खरिद रहे हैं मतलब मेंगा पड़ रहा है कि क्या भाह में बेचेंगे अब दुकान तो चलाना है जो अपने को भले नहीं नहीं निकले कि हमारे पास लेवर काम कर रहे हैं तो उनको तो पेमेंट देना ही पड़ेगा न वह कहां जाएंगे क्योंकि वह तो बंदे हुए हमारे 12 महीने अब सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले